प्यारे बच्चों, आपका सामाजिक अध्ययन की भूगोल की कक्षा में स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप भी कुशल मंगल होंगे, अपनी सेहत और अपनी पढ़ाई का पूरा ध्यान रख रहे होंगे। बच्चों, आज हम कक्षा सात की भूगोल की पुस्तक के प्रथम पाठ यानी पर्यावरण मीन्स एनवायरनमेंट की प्रश्नावली करेंगे। बच्चों, जैसे कि आपको विदित ही है, हमने पिछले दो लेक्चर में पर्यावरण के बारे में पढ़ा और इससे पिछले लेक्चर में हमने प्रश्नावली एक के जो है प्रश्न एक का सात प्रश्नों के उत्तर किए। आज हम उससे आगे के प्रश्न दूसरा, तीसरा और चौथा जो प्रश्न दिया गया है आपकी पुस्तक में, प्रश्नावली में, उसके बारे में हम पढ़ेंगे और उसके उत्तर भी जानेंगे। आओ बच्चों, मिलकर इस प्रश्नावली को हल करें। तो प्रश्न नंबर दो क्या है हमारा? जो है टिक द करेक्ट आंसर. बच्चों, पहला प्रश्न है इसमें which is not the natural ecosystem, और ऑप्शन क्या क्या दिए हैं? डेजर्ट, एक्वेरियम एंड फॉरेस्ट। और हिंदी में अगर बोलें तो इनमें से कौन सा प्राकृतिक पारितंत्र नहीं है? मरुस्थल, ताल या वन। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा एक्वेरियम, दैट इज ताल। हिंदी में बोलें तो ताल और इंग्लिश में बोलें तो एक्वेरियम। आओ इसका दूसरा प्रश्न देखें। Which is not a component of the human environment? Land, religion और कम्युनिटी। इन तीनों में से कौन सा जो है ह्यूमन एनवायरनमेंट का कंपोनेंट नहीं है? अगर हिंदी में बोलें तो इनमें से कौन सा मानवीय घटक नहीं है? स्थल, धर्म या समुदाय। तो इसमें से कौन सा नहीं है बच्चों? तो वो है लैंड यानी स्थल। आओ अब तीसरे की ओर चलें। तो तीसरा प्रश्न है which is a human made environment? Mountain, sea और रोड। अगर हिंदी में बोलें तो इनमें से कौन सा मानव निर्मित पर्यावरण है? पहाड़, समुद्र या सड़क। तो कौन सी चीज है मानव ने बनाई है? तो वो है सड़क, that is road. Now fourth question is which is the threat to the environment? Growing plant, growing population या ग्रोइंग क्रॉप्स। और अगर हिंदी में बोलें इनमें से कौन सा पर्यावरण के लिए खतरा है? पादप वृद्धि, जनसंख्या वृद्धि या फसल वृद्धि। तो सबसे बड़ा खतरा कौन सा है हमारा? ग्रोइंग पॉपुलेशन। और हिंदी में बोलें तो जनसंख्या वृद्धि। आओ बच्चों अब तीसरे प्रश्न की ओर चलें। तीसरा प्रश्न क्या है हमारा? मैच द फॉलोइंग, मतलब निम्नलिखित में से हमने इनको मिलान करना है। यहाँ पे तीन तो मंडल दिए गए हैं और एक एनवायरनमेंट यानी पर्यावरण के बारे में बात की गई है। मंडल मतलब बायोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर और एनवायरनमेंट। और इनके आगे जो मोस्ट अप्रोप्रिएट जो है इनका वो हमने इसके साथ जोड़ना है। इनके आगे क्या क्या दिया गया है? Blanket of air which surrounds the earth, यानी पृथ्वी को घेरने वाली वायु का चादर। डोमेन ऑफ वाटर, जलीय क्षेत्र। ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल। आवर सराउंडिंग, हमारे आसपास का क्षेत्र। Narrow zone where land, water and air interact, वह संकीर्ण क्षेत्र जहां स्थल, जल एवं वायु पारस्परिक क्रिया करते हैं।
And last one option relation between the organism and their surrounding जीवों और उनके परिवेश के बीच संबंध। तो आओ बच्चों, इनके उत्तर जाने। तो पहला क्या है हमारा? बायोस्फीयर यानी जैव मंडल। जैव मंडल का क्या मतलब है? कौन सा डोमेन आता है इसमें? Narrow zone where land water and air interact यानी वह संकीर्ण क्षेत्र जहाँ स्थल, जल एवं वायु पारस्परिक क्रिया करते हैं। मतलब ई वाला जो है ऑप्शन, इसका बिल्कुल करेक्ट है, इसके साथ को है ये। अब आओ एटमॉस्फेयर यानी वायुमंडल किस डोमेन में आता है? तो हमारा blanket of air which surrounds the earth, पृथ्वी को घेरने वाली वायु का चादर। ये वाला ऑप्शन कौन सा है हमारा? ए यानी अ। अब आओ बच्चों तीसरा वाला देखें, हाइड्रोस्फीयर यानी जलमंडल। जलमंडल में कौन आएगा? जलीय क्षेत्र जिसको हम बोलते हैं, that is domain of water. और लास्ट वन इज एनवायरनमेंट यानी पर्यावरण। लास्ट वन के लिए कौन सा ऑप्शन है मोस्ट अप्रोप्रिएट? यानी our surrounding, मतलब हमारे आसपास के क्षेत्र जो है, जो डी में दिया गया है, यानी अगर हिंदी में देखें तो दौ दिया गया है, हमारे आसपास के क्षेत्र। बच्चों ने इंग्लिश मीडियम में लिया है उन्हें भी इन ऑप्शन का पता लग गया होगा, और जिनका हिंदी मीडियम है उन्हें भी इन ऑप्शन का पता लग गया होगा। तो बच्चों आओ अब चौथे प्रश्न की ओर बढ़ें। चौथा प्रश्न है गिव रीजंस, कारण बताओ। तो जो कारण बताओ है वो प्रश्न है। अब हम उसमें देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या है उसमें, मैन मॉडिफाइज हिज एनवायरनमेंट जो है इसका उत्तर क्या होगा? Human beings interact with the environment and modify it according to their need. They cut forests and clear land for agriculture, industries etcetera. Industrial revolution enabled large scale production. Transportation become faster. They does numerous other activities for life, making it comfortable. अब बच्चों अगर हिंदी में हम बात करें, मानव अपने पर्यावरण में परिवर्तन करता है, इसका कारण बताना है हमें। तो क्या कारण है? मानव अपने पर्यावरण के साथ पारस्परिक क्रिया करता है और उसमें अपनी आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन करता है। उन्होंने खेती, उद्योगों आदि के लिए वन काटे और भूमि समतल की। औद्योगिक क्रांति से बड़े पैमाने पर उत्पादन प्रारंभ हो गया। परिवहन तेज गति से प्रारंभ हुआ। उन्होंने अपने जीवन को सुखदायक बनाने के लिए पर्यावरण में परिवर्तन लाने संबंधी बहुत गतिविधियां की। आओ बच्चों अब दूसरा जानें। गिव रीजंस इंग्लिश में है, plants and animals depend on each other. तो इसका उत्तर क्या होगा? Plants and animals are interdependent on each other because plants provide food, air, air में हमें क्या मिलती है प्लांट से? Oxygen, and shelter to animals as well as build forests, whereas animals provide manure to the plants for growth as well as carbon dioxide to plants which is used by plants in producing their own food.
Both are beauty of the forests. अगर उसको हिंदी में बोलें तो हिंदी में इस प्रश्न को कैसे पूछा गया है? पादप और जीव जंतु एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। तो पादप क्या है हमारे? प्लांट्स। पादप और जीव जंतु एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं क्योंकि पौधे जीव जंतुओं को वनों के निर्माण के साथ साथ भोजन, हवा और आश्रय देते हैं, जबकि जीव जंतु पौधों को कार्बन डाइऑक्साइड जो उन्हें अपने भोजन के निर्माण के लिए चाहिए होती है, उसके साथ साथ उनकी वृद्धि हेतु खाद भी प्रदान करते हैं। बच्चों, दोनों ही वनों की शोभा बढ़ाते हैं। तो बच्चों, ये जो दो, तीन, चार प्रश्न थे, ये आपकी प्रश्नावली में आज हमने इसको हल किया। पिछले अध्याय में हमने पहले प्रश्न को हल किया था जिसमें सात प्रश्न थे। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है आपको इन प्रश्नों के हल समझ आ गए होंगे। बच्चों, इसके साथ एक कार्यपत्रक भी दिया गया है, कृपया उसमें दिए गए प्रश्नों को जरूर हल करें ताकि आपकी इस पाठ के प्रति और अधिक समझ बढ़ सके। धन्यवाद। Thank you. Be happy and safe. खुश रहो, स्वस्थ रहो।